आज मम्मा किचन में बन रही है mathri, LAYERED, खस्ता और खाने में बहुत ही टेस्टी। है ना कितनी खस्ता, जिसे खाते ही आपको मज़ा आ जाएगा और बनाने में भी उतनी ही आसान। तो मैं कहूँगी कि आप इस रेसिपी को देखने के बाद, इस वीडियो को देखने के बाद इस mathri को एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। टेस्टी इतनी कि आपको अचार और चटनी की ज़रूरत ही नहीं लगेगी। वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रजनी और मम्मा किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो cup maida, जिसे मैंने छान लिया है, एक चम्मच अजवाइन, दो बड़े चम्मच सफ़ेद til, नमक स्वादानुसार। साथ में मैंने लिया है दो बड़े चम्मच घी, आप चाहें तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं। मेथी मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम के करीब ली है, जिसको मैंने अच्छी तरह से साफ करके काट लिया है। पानी यहाँ पर आटा लगाने के लिए लगेगा और ऑयल frying के लिए। पहले स्टेप में हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, जिसमें हम एक बड़ा चम्मच तेल का डालेंगे और इसके साथ ही जो मेथी हमने काट के और अच्छी तरह से धोकर रखी थी उसको हम इसमें डालकर पाँच से सात मिनट तक रोस्ट करेंगे। इससे मेथी का कड़वापन ख़त्म हो जाएगा। कुछ लोग इसमें कसूरी मेथी भी यूज़ करते हैं, लेकिन फ्रेश मेथी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो अगर वो मिल जाए तो हमें वो यूज़ करना चाहिए। मेथी को अच्छी तरह से भूनने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। पाँच सात मिनट के लिए इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। इसका आटा लगाने के लिए हम एक बाउल में maida लेंगे, उसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे मेथी। मेथी को हल्का सा गर्म भी डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म नहीं डालें। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी अजवाइन। अजवाइन को हाथ पे हल्का सा रब कर लेंगे, जिससे कि अजवाइन में बहुत अच्छी सी खुशबू आती है, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसमें डाल देंगे til, नमक, साथ ही हम इसमें डाल देंगे घी। कुछ लोग इसमें मोयन में घी की जगह पर ऑयल भी डालते हैं, आप ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको कहूँगी कि अगर आप इसमें घी डालेंगे तो mathri का टेस्ट बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही उभर कर आता है। वैसे ऑयल से भी सही होता है, लेकिन घी से इसका टेस्ट बहुत निखर कर आता है। इन सभी चीज़ों को हम पानी मिलाने से पहले अच्छी तरह से मसल लेंगे, जिससे कि मैदे में इन सभी का स्वाद अच्छी तरह से आ जाए। इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंथ लेंगे। आटे को हमें ना तो बहुत टाइट गूंथना है और ना ही बिल्कुल सॉफ्ट, मतलब रोटी से थोड़ा सा टाइट होना चाहिए और लगभग पूड़ी की तरह या पूड़ी से हल्का सा सॉफ्ट कर सकते हैं। पानी को एक साथ नहीं डालना, इसे थोड़ा-थोड़ा कर कर ही डालना है।
मैंने यहाँ पर लगभग दो cup maida में एक cup पानी यू लिया था, लेकिन ये लग, पूरा पानी नहीं लगेगा। ये लगभग आधे cup पानी से ही पूरा आटा तैयार हो जाएगा। ये देखिए, आटे को कुछ इस तरह से करना है। ना तो ये बहुत टाइट है, ना ही बिल्कुल सॉफ्ट है। सेमी हार्ड डो हमें तैयार करना है। उसके बाद इस आटे को ढक कर रख दें। मैदे को आधे घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ दें। मट्ठी की लेयर बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक स्लरी बनानी होगी, जिसके लिए मैंने एक कटोरी में एक बड़ा चम्मच घी और एक चम्मच ऑयल लिया है। साथ ही इसमें डाला है मैंने दो बड़े चम्मच cornflour के। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये स्लरी हमें जिस टाइम हम मट्ठी को बेलेंगे, उसकी लेयर तैयार करने में काम आएगी। बहुत ज़्यादा स्लरी बनाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतने से ही हमारी बहुत सी मट्ठी बन जाएंगी। डो को रेस्ट करते हुए आधा घंटा हो चुका है। इसे मैं दोबारा अच्छे से, अच्छी तरह से मसल लूँगी। तीन से चार मिनट अच्छे से मसलने के बाद मैं इसके छोटे-छोटे बाउल्स में कट कर लूँगी। हमें इसके छोटे बाउल ही तैयार करने हैं क्योंकि हमें इसकी बहुत ही पतली सी रोटी बेलनी है। बहुत बड़े बॉल्स हमने तैयार नहीं करने। अब हम मैदे का एक पेड़ा लेंगे जो हमने बॉल बना के रखी थी और उसको अच्छी तरह से बेल लेंगे। इसको हमने बिल्कुल पतला बेलना है, रोटी से भी पतला, और ये बहुत आराम से बेल जाएगा। इसे बेलने में हमें किसी भी ऑयल लगाने की या फिर सूखा मैदा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बहुत इजीली बेल जाएगा क्योंकि हमने जो मैदे में मोयन डाला था वो इसके लिए बहुत है। हमें कुछ इस तरह से पतली सी रोटी तैयार करनी है और एक बार में हम लगभग चार से पाँच रोटी तैयार करके रख लेंगे। इतनी पतली रोटी हमें तैयार करनी है। रोटी को बेलने के बाद इनको ढक दें जिससे कि ऊपर से सूखे नहीं। हमने जो इसमें मेथी को रोस्ट करके डाला था, कुछ लोग इसका कड़वापन दूर करने के लिए इसे नमक के पानी में भी भिगो देते हैं जिससे कि मेथी का कड़वापन बिल्कुल नहीं रहे। लेकिन हमने मेथी को अच्छी तरह से भून लिया था। उसका मेथी भूनने का फ़ायदा ये हुआ कि एक तो इसका कड़वापन ख़त्म हो गया, दूसरा ये देखो जिस टाइम हमने रोटी को बेला है तो ना तो इसके पत्ते ना ही जो इसमें थोड़ी बहुत डंडी होती है वो ऊपर आई है।
अगर वो ऊपर आते हैं तो रोटी टूट जाती है। इसी तरह से हमने अपनी चार से पाँच रोटी तैयार कर ली हैं। अब हम एक रोटी को लेंगे, इसके ऊपर बिल्कुल थोड़ा सा स्लरी को हम अच्छे तरह से फैला देंगे। आप इसको फैलाने के लिए स्पून का, ब्रश का या हाथ का कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे हाथ से अच्छी तरह से फैला रही हूँ क्योंकि हाथ से फैलाने में इजी होती है और चारों तरफ आराम से फैल फैल जाती है। इसके ऊपर मैं दूसरी रोटी को रखूँगी, उसके ऊपर भी मैं सेम उसी तरह से हल्की सी स्लरी को लूँगी और उसे अच्छी तरह से फैला दूँगी। यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा स्लरी नहीं लगानी क्योंकि अगर ज़्यादा स्लरी लगा देंगे तो जिस टाइम हम इसको फ्राई करेंगे तो फ्राई करते हुए ये हल्की सी इसकी लेयर्स बिखरनी शुरू हो जाएंगी। इसलिए हमें इसकी जो स्लरी है बहुत थोड़ी सी ही लगानी है। इसी प्रोसेस को हम तीन से चार बार रिपीट करेंगे। तीन से चार बार अच्छी तरह से रिपीट करने के बाद हम इन सभी रोटियों को, यहाँ पर मैंने चार बार इसको रिपीट किया है, इन सबको अच्छी तरह से टाइट रोल बनाएंगे जिससे कि इसके अंदर एयर भी ना हो और एकदम टाइट रोल बन जाए। इसे एक लोग की शेप देंगे और हल्का सा हाथों से, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना, हल्का सा हाथों से दबा के इसको रोल कर लेंगे। अब हम इसको कट करेंगे। कॉर्नर को हम साइड से फिनिश कर देंगे। हमें इसे कट करते हुए देखो इस तरह से नहीं काटना, जिस तरह से हमें आरी चलाते हैं उस तरह से नाइफ को उस लोग पर चलाना है। यहाँ पर हमने आराम से चलाया था तो उसकी लेयर बिल्कुल एक साथ थी और दूसरा वाला जो था वो हल्का सा दब गया था। हमें इसको दबाना नहीं है, बहुत आराम से नाइफ को चलाते हुए उसके छोटे-छोटे टुकड़े काट लेने हैं। इसके बाद इसको हमें बेलना है। बेलते हुए भी ध्यान रखना है कि जो लेयर वाला पार्ट है वो ऊपर रहे। और इसकी इस तरह से हमने mathri बना लेनी है, ना तो बहुत ज़्यादा पतली हो और ना मोटी, रोटी से थोड़ी सी मोटी हो। इस तरह से हम सारी mathri को बेल लेंगे। ये प्रोसेस देखने में जितना बड़ा लग रहा है ये इतना बड़ा है नहीं, क्योंकि जिस टाइम हम इसको बनाते हैं या इस पर काम करना शुरू करते हैं तो ये बहुत जल्दी हो जाता है। मुझे इतने सारे दो cup maida की mathri बनाने के लिए पैंतीस से चालीस मिनट लगे थे।
सारी mathri बेलने के बाद हम गैस पर ऑयल को गर्म करने के लिए रखेंगे। ऑयल को हमें मीडियम लो लो पर ही गर्म करना है, बहुत हाई फ्लेम पर गर्म नहीं करना। इसके बाद हम एक एक करके अपनी mathri इसमें डाल देंगे। आप एक बार में आठ से दस mathri एक साथ डाल सकते हैं, क्योंकि जब हम इकट्ठी mathri इसमें डालते हैं तो ऑयल का टेम्परेचर थोड़ा सा लो हो जाता है। उस स्टेज पर हम इसको मीडियम से हाई, मतलब हल्का सा हाई से थोड़ा सा कम पे हम फ्लेम को कर देंगे। ऑयल को हमें कढ़ाई में बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरना। जिस टाइम हम इसमें mathri डालते हैं तो एक बबल्स आते हैं, अगर हम बहुत ज़्यादा ऑयल डाल देंगे तो वो बबल्स बाहर की तरफ आएंगे, जिससे कि ऑयल बाहर की तरफ आना शुरू हो जाएगा। और मीडियम फ्लेम पर हम इन mathri को फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते हुए इन्हें सात से आठ मिनट लगेंगे। हमने फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है। Mathri को फ्राई होने में सात से आठ मिनट का टाइम लगेगा। देखिए इनकी एक एक लेयर अलग से नज़र आ रही है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनने वाली हैं। तो फिर देर किस बात की, वीडियो देखने के बाद आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगी। और आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये बीस दिन तक भी ऐसे ही क्रिस्पी रहती हैं जैसे कि ये आपको फर्स्ट डे नज़र आती हैं। बस आप इसको एयर टाइट कंटेनर में डाल कर रखें। बिल्कुल लाइट गोल्डन कलर की mathri fry हो गई हैं। इन्हें बहुत ज़्यादा डार्क करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इनको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेला, हमने इन्हें मीडियम ही रखा था। तो इसलिए जब ये लाइट गोल्डन हो जाएं, बस इसी लाइट गोल्डन से कलर की, तो हम इनको निकाल लेंगे। इन्हें हम बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर की नहीं करेंगे, क्योंकि गैस से उतरने के बाद भी जब mathri के अंदर जो घी होता है, जो ऑयल होता है, उसमें टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर की वजह से भी थोड़ी सी लाल होनी शुरू हो जाती हैं। तो जब हम गैस से mathri को उतार देते हैं तो उसके बाद भी वो हल्की सी फ्राई रह, होती हैं अपनी गर्माहट की वजह से। तो इसलिए हमें इन्हें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना। लाइट गोल्डन होते ही हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे।
और इसे टिश्यू वाली प्लेट पर रखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप प्लेट पर ही रखें, क्योंकि टिश्यू रखने से जो टिश्यू के साथ इनमें स्टीम बनती है उससे इनमें मॉइस्चर आ जाएगा। क्योंकि टिश्यू की वजह से जो स्टीम बनेगी, स्टीम से मॉइस्चर आने से मट्ठी सॉफ्ट हो सकती है। इसीलिए जिस टाइम मट्ठी हम फ्राई करेंगे, फ्राई करने के बाद हमें इसको सीधा प्लेट पर ही प्लेट पर ही रखना है। इसे कोई टिश्यू पेपर या टॉवल पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम बाकी की बची हुई सभी मट्ठी को फ्राई कर लेंगे। अगर वीडियो देखने के बाद आप इस रेसिपी को ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इसके साथ जो बेल आइकन का बटन है उसको भी दबाना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।